handwriting सुधारने के साथ वैज्ञानिक तरीके हम आपको कुछ उपाय बता रहे हैं जो कि साइंटिफिक हैं। इससे आपकी handwriting में ज़रूर सुधार होगा। आप हिंदी में लिखते हो चाहे अंग्रेजी में, आप इन नियमों का पालन करें। पहला तरीका, ठीक से बैठकर लिखना। अगर आप सीधा लेट कर लिखेंगे, अगर एक पांव पर खड़े होकर लिखेंगे तो वैसा handwriting आप बिल्कुल भी नहीं लिख सकते हैं जैसा कि आप ठीक से बैठकर लिखते हैं। इसलिए जब भी आप लिखने बैठे हैं, कुर्सी टेबल या स्टडी टेबल का उपयोग करें। इस प्रकार बैठे हैं कि अगर आपको दो से तीन घंटे तक बैठना पड़े तो कोई परेशानी ना हो। इस प्रकार लिखने से आपकी handwriting में ज़रूर सुधार होगा। दूसरा तरीका, पेन पर जोर देकर ना लिखें। कई विद्यार्थी इस तरह लिखते हैं कि पिछले दो तीन पेज पर उसका निशान बन जाता है। इस प्रकार लिखने से आप बहुत जल्दी थक जाओगे और आपकी लिखावट भी अच्छी नहीं होगी। इस प्रकार लिखते समय ना ही पेन को जोर से पकड़ें, ना ही पेन को जोर से दबाएं। पेन को हल्के हाथों से पकड़े और हल्के हाथों से दबाकर लिखें। इससे आप देर तक अच्छी handwriting लिख सकते हैं। तीसरा तरीका, लिखने की स्पीड को कम करें। यदि आपको अपनी handwriting में सुधार करनी है तो अपनी लिखने की स्पीड को थोड़ा कम करें। अभी आप जितनी देर में तीन पेज लिखते हैं उतनी देर में दो पेज लिखें। इससे आपकी handwriting में ज़रूर सुधार होगा। जब आपकी handwriting में सुधार हो जाए तो स्पीड को धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। चौथा तरीका, केवल पंजा नहीं, पूरे बाजू को मूव करें। कई विद्यार्थी ऐसे लिखते हैं जैसे उसका केवल पंजा मूव हो रहा है। पिछला भाग बिल्कुल स्थिर बना रहता है, जिससे उसे एक दो पेज लिखने में ही दर्द होने लगता है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन पूरे हाथ में ठीक से नहीं हो पाता। इसलिए आप लिखते वक्त पूरे बाजू को मूव करें, इससे आप handwriting में सुधार कर सकते हैं। पांचवा तरीका, दो शब्दों के बीच गैप समान रखें। यह बहुत महत्वपूर्ण है। आप जब भी लिखें, हिंदी या अंग्रेजी में दो शब्दों के बीच गैप समान रखें। ऐसा नहीं कि कहीं कम कहीं ज्यादा, कहीं कुछ भी गैप ना हो। कई बार दो शब्दों के बीच गैप न होने से शब्द का अर्थ ही बदल जाता है। इसलिए आप अपने अंतिम उंगली के बराबर दो शब्दों के बीच गैप रखें। handwriting अच्छा दिखाई देगा। छठा तरीका, लिखते समय पेज की सफाई पर विशेष ध्यान दें। एक विद्यार्थी एक पैराग्राफ लिखता है, उसमें से पांच शब्द को काट देता है या ओवरराइटिंग कर देता है, जो देखने में बहुत गंदा मालूम पड़ता है। पेज पर आपने चार पांच जगह कट मार्क कर दिया, फिर आप चाहे कितना भी अच्छा लिखें, वो गलत इंप्रेशन जाता है। इसलिए आप पेज सफाई पर ध्यान दें तो आपकी handwriting अच्छी हो जाएगी। सातवां तरीका, लिखने में पेंसिल का उपयोग ज्यादा करें, भले ही किसी भी क्लास में क्यों ना हो। यदि आपको handwriting में सुधार करना है तो प्रतिदिन एक दो पेज पेंसिल से जरूर लिखें।